जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, मई, जून, जुलाई और अगस्त में किन राशियों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ संतान सुख का योग बना हुआ है? ग्रहों का गोचर इन राशियों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। अगर इस राशि की जातक महिलाएँ जो गर्भवती हैं, उनकी डिलीवरी इन महीनों में होने वाली है, तब भी उनको बहुत अधिक चांसेस हैं कि उनको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। अगर इस राशि के जातक और जातिकाएँ जो कि जो दंपति संतान सुख के लिए चाह रखते हैं या चांस लेना चाहते हैं तो ये महीने उनके लिए बहुत ही अच्छा योग बनाने जा रहा है। दोस्तों, आपकी जो राशि है, अगर हस्बैंड वाइफ दोनों की राशि में अगर संतान सुख का योग हमने बताया है तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान सुख के योग बनेंगे। और साथ ही अगर आप पुत्र की इच्छा रखते हैं तो सम दिन के साथ सम तिथि का प्रयोग अवश्य करें। दोस्तों, उन राशियों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इन महीनों में बहुत ही श्रेष्ठ सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है। ग्रहों का गोचर इनके लिए बहुत ही अच्छा संतान सुख का योग बनाने जा रहा है। और ये जो हम आपको राशिफल बताने जा रहे हैं, ये लग्न की राशि पर आधारित है। अगर इस राशि की जो जातक महिलाएँ हैं, जो गर्भवती हैं, तो वो अपनी राशि से अपना राशिफल अवश्य देखें। दोस्तों, इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए देखिए, अप्रैल के महीने से ही बहुत अच्छा संतान सुख का योग बना हुआ है। इनका पंचम भाव बहुत ही मज़बूत है। इनको संतान सुख के साथ साथ पुत्र प्राप्ति के भी बहुत अच्छे योग बने हैं। इस राशि अगर जातक महिलाएँ जो गर्भवती हैं, इन महीनों में डिलीवरी होने वाली है तो उनके लिए भी बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है। काफ़ी अधिक चांसेस हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लिए भी बहुत ही अच्छा संतान सुख का योग बना हुआ है, यानी इनको उत्तम संतान सुख के बहुत अच्छे योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप इन महीनों में चांस लेते हैं तो निश्चित ही आपको मनवांछित संतान सुख के योग बन रहे हैं। दोस्तों, ऐसे ही जो अगली भाग्यशाली राशि है वो है कन्या राशि, वृश्चिक राशि, मकर राशि और मीन राशि। इन राशियों के लिए बहुत ही अच्छा संतान सुख का योग बना हुआ है। अगर आप मतलब संतान की इच्छा रखते हैं तो इन महीनों में आप चांस अवश्य लें, आपको निश्चित ही संतान सुख की प्राप्ति होगी। अगर आप पुत्र की इच्छा रखते हैं तो समदिन के साथ समतिथि का प्रयोग अवश्य करें। और इस राशि की जो जातक महिलाएँ हैं, जो गर्भवती है, उनकी डिलीवरी इन महीनों में होने वाली है तो उनको भी काफ़ी अधिक चांसेस है कि उनको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है, क्योंकि ग्रहों का गोचर इनके लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। देवगुरु बृहस्पति की इनके ऊपर कृपा होने वाली है। इनका पंचम भाव बहुत ही मजबूत है और साथ ही इनके लिए देखिए हंस महापुरुष राजयोग भी बना हुआ है, जिसके कारण इनको धन लाभ के भी बहुत अच्छे योग बनेंगे। साथ ही दोस्तों, अगर आप उत्तम संतान की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का अधिक से अधिक जाप अवश्य करें और मंगलवार के दिन हनुमान जी को लाल पुष्प और लाल फल या फिर आप गुड़ अवश्य ही मतलब हनुमान जी पर चढ़ाएं और गुड़ को इस दिन दान करें तो निश्चित ही आपकी जो संतान सुख में परेशानी आ रही है, दिक्कतें आ रही है, वो अवश्य ही दूर होंगी और आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें। आप सभी।